Welcome to online Guruji classes. आज हम Algebra का पार्ट टेन डिस्कस करेंगे। जो लोग Algebra का पार्ट टेन पहली बार देख रहे हैं उन लोगों से मैं रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि पहले आप Algebra के पार्ट वन से लेकर पार्ट नाइन तक के लेक्चर पक्का देख लें, ठीक है, ताकि आपकी क्लैरिटी अच्छी बन पाए। ओके, चलो डिस्कस करते हैं। देखो, वैसे ये क्वेश्चन मैंने पहले भी डिस्कस किया हुआ है, बट ये आपके 2013 में ये क्वेश्चन पूछा गया था, उसके बाद 2015 में भी सेम क्वेश्चन पूछा गया है, सिर्फ नंबर थोड़ा सा कंसेप्ट उन लोगों ने घुमा दिया है। क्लियर? बट ट्रस्ट मी, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और मैंने आप लोगों के लिए स्पेशली एक लेक्चर पूरा इसी फॉर्मूले पे मैंने डिस्कस किया था। क्लियर? चलो देखते हैं। अब देखो, if x is equal to 332, y is equal to 333, z is equal to 335, then find the value of this expression x cube plus y cube plus z cube minus 3xyz is। अच्छा, आप सभी को ये बात तो पता है, फॉर्मूला मैंने ये वाला डिस्कस करा है आप लोगों से, क्या वाला, कि जो x square plus y square plus z square minus x y minus y x minus minus y z, sorry minus y z minus z x, अगर ये होगा, ये कितने के बराबर होता है, one by two of bracket close x minus y का whole square plus y minus z का whole square plus z minus x का होल स्क्वायर। क्लियर? इतनी बात सबको क्लियर है? ये फॉर्मूला हम डिस्कस कर चुके हैं, इसका डेरिवेशन भी हम कर चुके हैं। आई गेस पार्ट सेवन या पार्ट एट पे हमने इस फॉर्मूला पे थॉरो डिस्कस किया था। क्लियर? अब देखो इक्वेशन क्या है, इक्वेशन है x cube plus y cube plus z cube. अब x cube plus y cube plus z cube, ये किसके बराबर होता है आप लोगों को पता है, ये भी मैंने डिस्कस करा है, x plus y plus z bracket x square plus y square plus z square minus x y minus y z minus z x. Clear? Plus Three x Y Z. अब मुझे इस ये वाला थ्री एक्स वाई जेड देखो यहाँ पर चाहिए, ठीक है, तो मैं क्या कर दूंगा, मैं बोलूंगा x cube plus y cube plus z cube minus three x y z is equal to x plus y plus z और x square plus y square plus z square minus x y minus y z minus z x को मैं क्या लिख सकता हूँ, ये टर्म लिख सकता हूँ ना, तो इसकी जगह मैं क्या लिख दूंगा, one by two of bracket close x minus y का whole square plus y minus z का whole square plus z minus x का होल स्क्वायर। क्लियर। अब यह तो मैंने आपको पूरा डिराइव करके दिखाया है यहाँ तक, बट पेपर में अगर ये क्वेश्चन आता है तो आप लोग तो डायरेक्ट ये फॉर्मूला लिख सकते हो ना, क्यों? क्योंकि मैंने ये फॉर्मूला भी आपके साथ डिस्कस करा है, तो आप लोगों को तो डायरेक्ट ये फॉर्मूला लिखना है अपने पेपर में, ठीक है। तो देखो बस अब क्या है, अब एक्स वाई जेड की वैल्यू पुट कर दो। एक्स की वैल्यू क्या है 332 प्लस वाई की वैल्यू क्या है 333 प्लस जेड की वैल्यू क्या है 335 इंटू वन बाई टू, एक्स कितना है 332 माइनस वाई कितना है 333 का होल स्क्वायर प्लस वाई कितना है 333 माइनस 335 का होल स्क्वायर प्लस जेड कितना है 335 माइनस 332 का होल स्क्वायर, ठीक है। वैल्यू सब्सटीट्यूट कर दी, इसे सॉल्व कर लो, ये कितना आ जाएगा 1000 into one by two bracket close 332 minus 331 minus 1, minus 1 का square is 1 plus 333 minus 335 minus 2, minus 2 का square is 4 plus 335 minus 332 3, 3 का स्क्वायर इज 9।
क्लियर? तो ये कितना आ गया आपके पास, ये आ गया आपके पास 1000 into one by two into nine plus one ten plus four fourteen, two one जा टू सेवन जा, तो ये कितना आ गया आपके पास 7000, ऑप्शन डी। क्लियर? आप लोगों को ये क्वेश्चन कहाँ से स्टार्ट करना चाहिए? मेरे हिसाब से आप लोगों को डायरेक्ट ये स्टेप लिखना चाहिए, ठीक है। अगर आप ये डायरेक्ट ये स्टेप तक आपको पता होना चाहिए। क्लियर? उस दिन जिस दिन हमने ये डिस्कस किया था उस दिन भी मैंने आपको बोला था ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और प्रोबेबिलिटी है कि 2016 में भी इसी कंसेप्ट पे क्वेश्चन पूछ लिया जाए। ये, ये वाला फॉर्मूला तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। क्लियर? तो आंसर क्या आ गया आपका 7000। क्लियर? ओके, नेक्स्ट देखते हैं। ओके, नेक्स्ट है, यहाँ पर मैं theory of equation of line आपसे डिस्कस करना चाहता हूँ। क्लियर? इसके ऊपर भी जनरली मैं देख रहा हूँ कि एक क्वेश्चन पूछ ही लेते हैं, ठीक है। बहुत ही बहुत ही सिंपल क्वेश्चन होता है, ठीक है। वैसे तो ये मुझे कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में इस टॉपिक को डिस्कस करना चाहिए, बट मैं इस टॉपिक को यहीं पे आपसे डिस्कस करना चाहता हूँ। और कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री के ऊपर ज़्यादा से ज़्यादा आपके दो लेक्चर ही बनेंगे, ठीक है। दो लेक्चर में कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री आपकी खत्म हो जाती है और कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री से आप दो क्वेश्चन प्री में एक क्वेश्चन और मेंस पे भी एक या दो क्वेश्चन एक्सपेक्ट कर सकते हो। बहुत ही सिंपल होता है कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री, ठीक है। आज theory of equation of line, इसे मैं Algebra के टॉपिक पे ही कंसीडर कर रहा हूँ। क्लियर? ओके, देखो theory of equation of line से हम क्या समझते हैं। देखो सपोज मेरे पास दो लाइन है, ठीक है, मैं बोलता हूं लाइन L1 है और दूसरी लाइन L2 है। क्लियर? लाइन L1 इसकी एक, एक लाइन मान लेता हूं, ठीक है। मैंने बोल दिया लाइन L1 है से 2x minus y is equal to four, ये इक्वेशन ऑफ लाइन है एक। क्लियर? क्लियर? ये इक्वेशन ऑफ लाइन है 2x minus y is equal to four. Clear? अब दूसरी इक्वेशन ऑफ लाइन मान लेते हैं, चलो मैंने मान लिया दूसरी इक्वेशन ऑफ लाइन है x plus y is equal to 2। मैं बोल देता हूं ये क्या है, ये मेरी दूसरी इक्वेशन ऑफ लाइन है, ठीक है। चलो इसका सोल्यूशन मैं फाइंड करने की कोशिश करता हूं। सोल्यूशन मतलब इस लाइन की x और y वैल्यू मैं फाइंड करने की कोशिश करता हूं। अगर ये दो इक्वेशन है, मैं बोल देता हूं ये मेरा फर्स्ट इक्वेशन है, ठीक है, ये मेरा सेकंड इक्वेशन है।
ठीक है, इस लाइन की मैं सोल्यूशन फाइंड करने की कोशिश करता हूं। तो मैं इन दोनों इक्वेशन को अगर मैं सॉल्व करना चाहूं तो मैं क्या करूंगा, इक्वेशन को ऐड कर दूंगा। ऐड कर दूंगा तो क्या होगा, y y will cancel out, और ये क्या बन जाएगा, टू एक्स प्लस एक्स क्या हो जाएगा, three x is equal to six हो जाएगा। क्लियर, ऐड करने में। और यहां से मैं क्या इंप्लाई कर सकता हूं, मैं ये इंप्लाई कर सकता हूं कि x की वैल्यू क्या है मेरी, टू है। क्लियरली, ठीक है, x को टू यहां पे पुट कर दो या यहां पर पुट कर दो, कहीं भी आप पुट करो। x को टू मैं से यहां पर पुट करता हूं तो मेरे पास क्या आ जाएगा, मेरे पास आ जाएगा two plus y is equal to two, और यहां से ये क्या इंप्लाई करता है, मेरा y कितना है, मेरा जीरो। क्लियर। तो अगर मैं आपको बोलूं दो इक्वेशन है मेरे पास, दो लाइन की इक्वेशन है, two x minus y is equal to four और x plus y is equal to two, और मैं बोलूं भाई इसका मुझे सोल्यूशन बताओ इस लाइन का, तो मुझे क्या बोलोगे आप, इस लाइन का सोल्यूशन क्या है, x is equal to two और y is equal to zero. Clear, इस लाइन का क्या है, सोल्यूशन है। क्लियर। अच्छा, जरा इन दो पॉइंट को two x minus y is equal to four और x plus y is equal to two को जरा ग्राफ में प्लॉट करके देखते हैं क्या होता है। क्लियर, ठीक है, बहुत ही इजी है ये। ठीक है, जरा सा थ्योरी, जरा सा आपको बैकग्राउंड में बता रहा हूँ, ठीक है, ताकि आप बाद में आप किसी को पढ़ाएं तो आपको क्या हो, हेल्प हो पाए, और इससे क्या है कंसेप्चुअली आपको समझ में आएगा ऐसा क्यों होता है। Clear, this will be my x axis, this will be my y axis. Clear, x axis के कोऑर्डिनेट लिख लेता हूं, वन टू थ्री फोर, और इस तरफ minus one minus two minus three, y इस तरफ minus one minus two minus three minus four, और यहाँ पर वन टू थ्री और फोर। ये एक्स एक्सिस हो गया, ये वाई एक्सिस हो गया। पहला इक्वेशन क्या है आपके पास, पहला इक्वेशन है आपके पास two x minus y is equal to four. ठीक है, अब देखो इसे प्लॉट करने के लिए क्या करते हैं, देखो हम क्या कर लेते हैं, हम y को एक बार y को जीरो मानेंगे x की वैल्यू आ जाएगी, एक बार x को जीरो मानेंगे आपके पास y की वैल्यू आ जाएगी। क्लियर, मैं y को अगर जीरो मानता हूं तो ये टर्म जीरो हो जाएगा, तो x की वैल्यू क्या आएगी मेरे पास, x की वैल्यू आएगी टू।
मतलब टू कॉमा ज़ीरो। मैंने y को जीरो माना तो x कितना है, टू है। Y zero क्या हो गया, ये होता है ना जीरो, y zero मतलब ये पूरा है, y zero में x की वैल्यू कितनी है, टू है, x to है, y zero है, मतलब y zero यहाँ पर है, x to यहाँ पर है, तो ये पॉइंट आपका क्या हो गया, टू कॉमा ज़ीरो। क्लियर। दूसरा देख लेते हैं, अब x को जीरो मानो, x को जीरो माना तो y कितना आ गया मेरे पास, माइनस का फोर। अगर मैं x को जीरो मानता हूं तो y कितना आता है मेरे पास, माइनस का फोर। क्लियर। देखो x zero कहां पर होगा, x zero तो यही है पॉइंट, और y माइनस फोर कहां पर है, ये वाला पॉइंट है, तो आप इसे भी सर्कल कर लो। तो ये क्या हो गया मेरे पास, जीरो कॉमा माइनस फोर, और इन दोनों को आपस में जोड़ देते हैं। क्लियर। तो ये जो इक्वेशन बनी, ये इक्वेशन किस लाइन की है, टू एक्स माइनस का y is equal to four. Clear? Clear, सबको प्लॉट करना समझ में आ गया कैसे प्लॉट करना है। एक बार x को जीरो लिया, y की वैल्यू आती है, दूसरे बार y को जीरो लिया, x की वैल्यू आती है, बस उसे नंबर लाइन पे प्लॉट कर लिया। ठीक है, वैसे कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में आप, आपको कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री के मैं दो ही लेक्चर बनाऊंगा और उसमें कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री मैं आपको पूरी समझा दूंगा ढंग से। क्लियर, जितनी आपको SSC CGL के लिए जरूरी है। क्लियर, या कोई भी जो नॉर्मल कंपटीशन का पेपर है उसके लिए जरूरी है, कैट और जैट वैट को छोड़ के। क्लियर। दूसरी इक्वेशन देखो आपके पास क्या है, दूसरी इक्वेशन है आपके पास x plus y is equal to two. Clear, ये तो सिंपल इक्वेशन है। आप देखो, आप क्या करो, y को जीरो ले लो तो x कितना आ गया, टू, तो पॉइंट क्या आया, two comma zero. Two comma zero कहां पर है, यहीं पर है, तो ये एक पॉइंट हो गया टू कॉमा जीरो। दूसरा कोऑर्डिनेट निकालना है आपने, आपने x को जीरो डाल दिया, x को जीरो डाल दिया तो y कितना आ गया आपके पास, y to आ गया। देख लो x zero कहां पर है, यहां पर है, y to कहां पर है, यहां पर है, तो ये क्या हो गया आपका पॉइंट जीरो कॉमा टू। क्लियर। अब इन दो पॉइंट को जोड़ दो और एक्सटेंड कर दो। क्लियर। तो ये किस लाइन की इक्वेशन है, ये है मेरा x plus y is equal to two. Class tenth पे फर्स्ट चैप्टर है लीनियर इक्वेशन, है ना, उस पे हम ये सारी प्लॉटिंग आप लोगों ने की होगी। ठीक है, सीजीएल में यही दो दो इक्वेशन ऑफ लाइन दे देते, बोलते हैं भाई ये जो ट्राइंगल बना है इसका एरिया कितना होगा, तो हाफ, ये हाइट कितनी है टू, एक दो, एक दो तीन चार पाँच छः, half base into height, base कितना है सिक्स, हाइट कितना है two, half base into height कितना आ गया, हाफ से हाफ कट गया, सिक्स, सिक्स सेंटीमीटर स्क्वायर इसका एरिया है। बस इस टाइप के क्वेश्चन आते हैं, वो मैं कोऑर्डिनेट पे कवर करूंगा। यहाँ हम सिर्फ theory of equation of line देख रहे हैं, ठीक है। तो आप लोगों ने देखा, आप लोगों ने इस लाइन को ग्राफिकली भी प्लॉट करके देखा। अच्छा, मैंने अब ये ग्राफ आपके साथ क्यों बनाया, अब देखो मैंने जब लाइन को सॉल्व करा था मेरे पास सॉल्यूशन क्या आया था, इस, इस इक्वेशन के सॉल्यूशन क्या आए थे, x is equal to two आया था और y is equal to zero आया था, ठीक है। X is equal to two, y is equal to zero मेरा इन दोनों इक्वेशन को सॉल्व करने के बाद आया था, ठीक है। अगर ग्राफ में आप देखो x is equal to two comma zero, ये कौन सा पॉइंट है, इस पॉइंट पे क्या है, ग्राफ क्या है, आपस में इंटरसेक्ट कर रहे हैं, क्लियर। तो इसका मतलब दो लाइन, दो लाइन जिस पॉइंट पे इंटरसेक्ट करते हैं, दो लाइन जिस पॉइंट पे इंटरसेक्ट करते हैं वो क्या होता है, इनका क्या होता है, सॉल्यूशन होता है, इस लाइन का सॉल्यूशन ऑफ इक्वेशन होता है। देख लो, अगर मैं इसे न्यूमेरिकली करूं तो मेरे पास x2 आ गया, y0 आ गया। इसी को मैं अगर ग्राफिकली प्लॉट करता तो मुझे पता है यार जहां पर मेरी लाइन इंटरसेक्ट होगी वही पॉइंट क्या होता है, सॉल्यूशन होता है। तब भी आप क्या बोलते हैं, इस लाइन के सॉल्यूशन क्या होंगे, टू कॉमा जीरो। मतलब आप ग्राफिकली भी इसे, इस इक्वेशन ऑफ लाइन को सॉल्व कर सकते थे, क्लियर। अगर आपको ये कंसेप्ट क्लियर है तो आगे का कंसेप्ट देखो, ठीक है। अगर कंसेप्ट क्लियर नहीं है तो पीछे बैक करो और जो शुरू से मैं बोल रहा हूं उसे दोबारा इसे समझने की कोशिश करो। अगर फिर भी नहीं क्लियर होता तो आप जो मेरा फेसबुक ग्रुप है Online Guruji में आपको मैं कमेंट करो, तो जब मैं कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री डिस्कस करूंगा उस टाइम पे मैं इस कंसेप्ट को दोबारा डिस्कस कर दूंगा, क्लियर। ओके, अब देखो, अब theory of equation of line, अगर अब मैं लाइन की बात करूं तो लाइन में मुझे अब तीन टाइप के सॉल्यूशन मिलते हैं, ठीक है। अब मैं जनरलाइज कर दे रहा हूं, देखो अब मैं बोल दे रहा हूं जो लाइन है, ठीक है, लाइन की इक्वेशन ये है a one x plus b one y plus c one is equal to zero, ये मेरा पहला लाइन है। और लाइन टू है, क्या है मेरा, लाइन टू है मेरा a two x, clear, plus b two y plus c two is equal to zero है। क्लियर? मैंने क्या करा, दो लाइन की ले ली, इन्हें मैंने जनरलाइज फॉर्म पे लिख दिया ए और बी के। क्लियर? और कांस्टेंट को मैंने सी से यहां पे डिनोट करा है। ठीक है, अब जो लाइन है, अब लाइन की यहां पर तीन टाइप से सॉल्यूशन पॉसिबल है। एक तो है आपका यूनिक सॉल्यूशन। ठीक है, अब तीन केस होते हैं, केस वन, ठीक है, केस वन, ठीक है, मेरे पास अच्छा मोबाइल भी नहीं है कि अच्छी वीडियो बन पाए। क्लियर? केस वन, केस टू और case three. Clear? Clear? Case one, case two और केस थ्री। ओके, अब देखो केस वन को मैं बोलता हूं यूनिक सॉल्यूशन का case, unique solution. Case two को बोलता हूं मैं नो सॉल्यूशन, और केस थ्री को मैं बोलता हूं इनफाइनाइट सॉल्यूशन। अभी आप समझ जाएंगे इन टर्म्स के मतलब। इनफाइनाइट सॉल्यूशन। यूनिक सॉल्यूशन का मतलब क्या हुआ? यूनिक सॉल्यूशन का मतलब ये हुआ कि जो मेरा ग्राफ है वो क्या है, किसी एक पॉइंट पे यूनिकली सॉल्यूशन मिल रहा है मुझे। इन दोनों इक्वेशन को मैं सॉल्व करूं तो मुझे यूनिक सॉल्यूशन मिल रहा है। इसका मतलब क्या है, अगर मैं ग्राफिकली इन्हें प्लॉट करूं तो ये क्या होंगे, ये लाइन कहीं पर एक पॉइंट पे कट कर रहे होंगे, मतलब इस पॉइंट पे मुझे क्या मिल रही होगी, इनकी यूनिक वैल्यू मिल रही होगी। तो ये क्या है, यूनिक सॉल्यूशन। अगर मैं इन दो लाइन को प्लॉट करूं, मतलब अगर मैं a one x plus b one y plus c one is equal to zero और a two x plus b two y plus c two is equal to zero, अगर मैं इन दोनों इक्वेशन को प्लॉट करूं और मेरा ग्राफ क्या है, किसी एक पॉइंट पे इंटरसेक्ट करे, यूनिक सॉल्यूशन मिले, मतलब खाली वही सॉल्यूशन इस लाइन का सॉल्यूशन है, तो ऐसे खाली एक पॉइंट ही है, यहां पर एक कोऑर्डिनेट है जो इन दोनों का सॉल्यूशन है जहां पे ग्राफ कट कर रहा है, इसे क्या बोलते हैं हम, यूनिक सॉल्यूशन। तो यूनिक सॉल्यूशन पॉसिबल होने के लिए कंडीशन क्या याद रखनी है आपको, आपको याद रखना है a one over a two is not equal to b one over b two.
क्लियर? यूनिक सॉल्यूशन के लिए क्या याद रखना है, a one upon a two should not be equal to b one over b two. अगर ये कंडीशन ट्रू है तो मेरा solution of equation of line क्या होगा, यूनिक सॉल्यूशन होगा। क्लियर? ओके, नो सॉल्यूशन देखो, नो सॉल्यूशन, किसी दो लाइन का कोई सॉल्यूशन नहीं है, मतलब इसका मतलब क्या होगा, सॉल्यूशन कब नहीं होगा? देखो मुझे पता है जब भी लाइन आपस में कट होती है तो वो क्या होती है, वो उसका सॉल्यूशन पॉइंट होता है। अगर लाइन खाली एक जगह में कट हो रही है तो वो यूनिक सॉल्यूशन हो गया। नो सॉल्यूशन के केस में क्या होगा, ऑब्वियस है लाइन कभी कट ही नहीं कर पाएगी। इसका मतलब लाइन कैसी होगी, लाइन आपस में क्या होंगी, पैरेलल लाइंस होंगी। क्लियर? इसका मतलब अगर एक लाइन ऐसे प्लॉट होगा तो दूसरा लाइन कैसे प्लॉट होगा, ऐसे प्लॉट हो रहा होगा। सोचो अगर ये दोनों लाइन पैरेलल लाइन हो तो ये तो कभी आपस में कभी कट कर ही नहीं सकते आपस में, तो मुझे सॉल्यूशन कैसे मिल सकता है, सॉल्यूशन मिलना ही पॉसिबल नहीं है। तो इस केस को क्या बोला जाता है, इस केस को बोला जाता है नो सॉल्यूशन का केस। इसका मतलब अगर ये a one x plus b one y plus c one is equal to zero है और ये क्या है a two x plus b two y plus c two is equal to zero है, तो नो सॉल्यूशन के केस में क्या होगा, आपको आपको क्या याद रखना है, न्यूमेरिकली आप कैसे पता लगाओगे, नो सॉल्यूशन का अगर केस है तो आप लिखोगे a one over a two is equal to b one over b two is equal is not equal to c one over c two. Clear? बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये सारे चीज, ठीक है। एक क्वेश्चन आना है आपका, नो सॉल्यूशन से ही आना है क्वेश्चन, प्रोबेबिलिटी हाई है, नो सॉल्यूशन का ही पूछा जाता है। Clear? No solution, unique solution के लिए क्या होगा, a one over a two is not equal to b one over b two. No solution के लिए क्या होगा, a one over a two is equal to b one over b two is not equal to c one over c two. Infinite solution का पॉसिबल होगा, सोच के बताओ, सोचो। ओके, देखो ये मेरा ग्राफ है, एक जगह कट हो गया यूनिक सॉल्यूशन, जहां पे कट होगा वहीं पे सॉल्यूशन होता है। अगर लाइन कट ही नहीं कर पाए तो ऑब्वियस है नो सॉल्यूशन। इनफाइनाइट सॉल्यूशन कब हो सकता है, मतलब हर पॉइंट पे सॉल्यूशन मिल जाए, ये तभी हो सकता है ना जब मेरा एक लाइन ये है, से मैंने बोल दिया ये लाइन है मेरा a one x plus b one y plus c one is equal to zero, और दूसरा लाइन क्या है, दूसरा लाइन इसी के ऊपर ओवरलैप कर रहा है, ये ओवरलैपिंग लाइन है, दूसरा इसी के ऊपर ऊपर है, दूसरा लाइन लिख लो, a two x plus b two y plus c two is equal to zero. अगर ये सोचो ये लाइन एक लाइन है, इसके ऊपर ही दूसरा लाइन है, तो कितने सॉल्यूशन होंगे? वो तो हर पॉइंट पे कट कर रहे होंगे, यहाँ भी कट हो रहा है, यहाँ भी टच हो रहे हैं, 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 तो ऑब्वियस है मेरे पास कितने सॉल्यूशन होंगे उस केस में? इनफाइनाइट सॉल्यूशन होंगे ना, क्योंकि ये तो इनफाइनाइट जगह पे टच कर रहे हैं एक दूसरे को। तो उस केस के लिए क्या कंडीशन होगा? उस पे होगा a one over a two is equal to b one over b two is equal to c one over c two. Clear? अब आप लोगों ने क्या याद रखना है, अगर क्वेश्चन आप लोगों ने ये चीज याद रखना है, ये तो मैंने बस आपको समझाने के लिए इतना सारा रामायण सुनाया, ठीक है। आप लोगों को ये याद होना चाहिए, यूनिक सोल्यूशन बोले कोई तो आप क्या बोलोगे, बट आपको वैसे प्रैक्टिकली पता भी होना चाहिए, ठीक है ना। बेस तभी बनता है जब आपको एक्चुअल में पता हो। कोई बोल रहा है नो सॉल्यूशन है, रट के जाते हैं क्वेश्चन कर देते हैं, बट पता होता ही नहीं नो सॉल्यूशन बोल रहा है तो क्या वो कंसेप्ट है, क्या वो देखना चाहता है। ये है unique solution, a one by a two is not equal to b one by b two. ये क्या है आपका no solution, a one by a two is equal to b one by b two is not equal to c one by c two. और ये क्या है आपका इनफाइनाइट सॉल्यूशन, ये क्या है आपका infinite solution. Clear? I guess clear हो गया होगा। अगर नहीं क्लियर हुआ तो थोड़ा सा रिवर्स करके एक और बार देखो, आई गेस क्लियर हो ही जाएगा। अगर तब भी नहीं क्लियर होता है तो आप youtube के वीडियोस पे जो कमेंट है वहां पर कमेंट कर सकते हैं कि क्लियर नहीं हुआ है। तो क्या करूंगा, next time when I will start coordinate geometry I will take care of this point also, उस पे भी मैं ये डिस्कस कर लूंगा आपके पास, ठीक है। ओके, चलो अब देखते हैं, ये तो मैंने देख लिया, अब क्वेश्चन कैसे आते हैं इस पे, ठीक है। एक ही क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, आपको समझ में आ जाएगा। क्लियर? क्वेश्चन इज 2015 का ही क्वेश्चन है। दिस 2x, देखो बोला है 2x minus k y plus seven is equal to zero and six x minus twelve y plus fifteen is equal to zero has no solution. क्या है, बोलता क्या है, हैज नो सॉल्यूशन। अब इसे कंपेयर करो अपने इक्वेशन के साथ, ठीक है। मैं बस समझाने के लिए इतना लंबा चौड़ा कर रहा हूं, आपने तो जल्दी कर देना एकदम। आपका इक्वेशन क्या था, a one x plus b one y plus का c one is equal to zero और ए टू एक्स प्लस का बी टू वाई प्लस का C two is equal to zero. तो कंपेयर करने में आप क्या लिख सकते हो, ए वन कितना है टू, बी वन कितना है माइनस का के, सी वन कितना है सेवन। यहाँ से देखो ए टू कितना है सिक्स, बी टू कितना है माइनस का टू, सी टू कितना है फिफ्टीन। अच्छा, अब याद करो मैंने क्या बताया था, for no solution A one upon A two is equal to B one over B two is not equal to C one over C two. Clear? Value put कर दो बस, two by six is equal to minus K by twelve is not equal to seven by fifteen. मुझे इक्वल, इक्वल टू वाला केस चाहिए तो मैं क्या करूंगा, खाली इसे कंसिडर करूंगा। तो ये क्या आएगा, सिक्स वन जा सिक्स टू जा, और ये टू यहाँ पे जाके फोर, और ये माइनस यहाँ पर आएगा। तो k is equal to क्या आ जाएगा मेरे पास, माइनस का फोर। तो k is equal to minus four जब होगा तो इक्वेशन क्या होगा, नो सॉल्यूशन होगा। और नो सॉल्यूशन का मतलब क्या होगा, अब आपके दिमाग में क्लैरिटी होनी चाहिए कि k की वैल्यू फोर होगी तो ये जो दो लाइन होंगे वो क्या होंगे, आपस में पैरेलल होंगे, तभी क्या होगा, इनका नो सॉल्यूशन पॉसिबल होगा। Clear? I guess concept clear हो गए होंगे। ठीक है, आप चैनल जो पहली बार देख रहा है चैनल को आप सब्सक्राइब कीजिए, मेरे फेसबुक ग्रुप Online Guruji को ज्वाइन कीजिए। ठीक है, और वहां पे अब अगर कुछ भी प्रॉब्लम होती है तो हम प्रॉब्लम वहां पे डिस्कस करेंगे। क्लियर? ओके, अब, अब Algebra के I guess this was your tenth part. ठीक है, अब Algebra के ज़्यादा पार्ट नहीं बचे हैं। मैं कोशिश यही है कि मेरी संडे तक, आज क्या वेनसडे ना, थर्सडे, फ्राइडे, सैटरडे और संडे, इन चार दिनों में Algebra के बाकी सारे कंसेप्ट मैं आप लोगों के साथ डिस्कस कर लूँगा और मंडे से हम नया टॉपिक डिस्कस करेंगे। टॉपिक क्या डिस्कस करेंगे इसके ऊपर मैंने आपसे, अ, अपने ग्रुप पे पूछा था। ठीक है, वहाँ पर जो मेजॉरिटी ऑफ पीपल जो बात कहेंगे हम वही टॉपिक आगे डिस्कस करेंगे। क्लियर? Okay, thank you.